जो साक्ष्य के साथ मैंने आप लोगों को वीडियो के माध्यम से यह बताया था कि बिहार में चल रहे हड़ताल को इकहत्तर दिन पर ख़त्म कर दिया गया है। इसी को जो है अब अखबारों के माध्यम से भी निकाला जा रहा है। आइए देख लेते हैं कि अखबारों में क्या कुछ कहा जा रहा है। आंगनबाड़ी सेविकाओं की हड़ताल समाप्त। पटना, सीएम के आश्वासन पर बिहार की दो लाख अट्ठाईस हज़ार आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं की इकहत्तरवें दिन से चल रहे हड़ताल शुक्रवार को समाप्त कर दी गई है। यानी कल रात में ही मैंने आप लोगों को अपने वीडियो के माध्यम से इसकी सूचना दे दी थी और मैंने यह कहा था कि मैं जो भी न्यूज़ लेकर के आती हूँ, सत्य लेकर के आती हूँ। इसकी पुष्टि आप लोगों को इन अखबारों के माध्यम से भी हो जाएगी। देखिए, हड़ताल समाप्त करने की घोषणा संयुक्त संघर्ष समिति के संयोजक कुमार बिंदेश्वर सिंह, अनीता मिश्रा, कुमारी रंजना एवं प्रतिमा कुमारी ने संयुक्त रूप से की है। यानी कि बिहार में जो 29 सितंबर से हड़ताल चल रहे थे, उस हड़ताल को अब पूर्ण रूपेण समाप्त कर दिया गया। हालांकि कुछ कुछ जिलों में, कुछ कुछ परियोजनाओं में जो है हड़ताल सेविकाएं स्वयं समाप्त कर ले रही थी, लेकिन अब उसे पूर्ण रूपेण समाप्त कर दिया गया है। आप देखिए कि आंगनबाड़ी सेविकाओं की हड़ताल समाप्त, ये भी जो है कि न्यूज़ निकाला गया है। इसमें भी मैं बताऊं आप लोगों को कि पटना सीएम के आश्वासन पर बिहार की दो लाख अट्ठाईस हजार आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं की इकहत्तर दिनों से चल रही हड़ताल शुक्रवार को समाप्त हो गई। हड़ताल समाप्त करने की घोषणा संयुक्त संघर्ष समिति के संयोजक कुमार बिंदेश्वर सिंह, अनीता मिश्रा, कुमारी रंजना एवं प्रतिमा कुमारी ने संयुक्त रूप से की है। यानी आज से शनिवार के दिन से मैं आप लोगों को बताऊं कि आज जो नौ तारीख है, नौ तारीख से सभी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका बहनों को केंद्र का संचालन करना है। जो चयन मुक्त हैं उन्हें भी करना है, क्योंकि मैंने अपने वीडियो के माध्यम से यह स्पष्ट कर दिया है कि संघों के मांग पर, संघों द्वारा कहे जाने पर सरकार ने इसकी घोषणा की है कि उससे कुछ नहीं होगा। जिनको भी है डीपीओ और सीडीपीओ द्वारा चयन मुक्त कर दिया गया है, वह सभी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका आज 9 दिसंबर से अपने आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन करेंगी। और जो है सीएम ने स्वयं इस बात से आश्वस्त किया है। अब तक जो है हम लोग यह बयानबाजी समाज कल्याण मंत्री से या निदेशक से अन्य लोगों से सुनते थे, लेकिन सीएम नीतीश कुमार ने स्वयं आश्वस्त किया है कि आंगनबाड़ी वर्करों की मांगें जायज़ हैं और उस पर विचार किया जाएगा और जल्द ही उसका रिजल्ट मिलेगा।
जिस प्रकार से अखबारों के निकलने से पहले मैंने आप लोगों को यह सूचना दे दी थी कि हड़ताल समाप्त हुआ है, उसी प्रकार से क्या हम लोगों को सीएम नीतीश कुमार रिजल्ट में दे रहे हैं, क्या हमारी मांगे पूरी कर रहे हैं, उसकी भी जानकारी आप लोगों को मैं सबसे पहले अपने वीडियो के माध्यम से दूंगी। इसके लिए जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने आंगनबाड़ी के हर एक व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दे। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।